दोस्तोर आज हम बात करने वाले है अर्थिराइटिस क्यूं होता है, तो इसके 5 ऐसे कारण में आपको बदाने वाला हूँ, जिससे आपको बचना चाहिए, और इस से अगर आप बज गया तो अर्थिराइटिस से बज सकते हैं, आरफवावीत करते हैं। इसका हैवारा स्टांने की मोरसोगाया कैना फोली से पिर्बाड़ाक की. व्क जिसके डैटर गती में काते हैं। व्क करते हैं। कि हम दोप्रोज में मुठीव है. दोस्तों सबसे हमेरे मोठाप पेगा। परमोटाब्धि की वजय सै भी रच्थव सकता है क्योंकि वेट ज्यादा होनि ज्यूएंटस पर ज Davha पर फड़ता जी से कंपर परिषयन box कोगरी बारेटिसौं के उसा जाये अपनी और यह ब्योंकि व्यूंकि ब्सक्रहत को खंब भी πेड़ता है इस टाइल के वेज़ से भी आर्टो अमीनो डिसीज हो सकते हैं जिनमें से अर्थराइटिस एक है तो दोस्तो खराब लाइफ स्टाइल से बचने के लिए हमें बाहर के खानों से बचना चाहिए कुछ ऐसे फूड अपनी डाइट में इस्तेमाल करने चाहिए घडेलू फूड इस्तेमाल करने जिसके खाने से हमारा शरीर भी स्वस्त्रे और अर्थराइटिस का खत्रा कम हो जाए दोस्तों चोथा सबसे बड़ा कारण है एज का क्यों भी साट साल की एज के बाद शरीर की कमजोरी हो जाती है जिसकी वेसे हड़िया भी कमजोर होने लगती है तो साट स साल के बाद भी आर्थराइटिस की बीमारी को कुमन माना गया है दोस्तों पांच माँ और सबसे लास्ट कारण है चोट लगना शरीर के किसी हिस्से में चोट लगने की वएसे मसल्स और बौन दोनों इंजर्ड हो जाती है जिसको मनतर अंदाज कर देते हैं उसकी वजह से भी आर्थराइटिस हो सकता है तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आयो तो चैनल को लाइब करें सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें